Dear students, myself Dr. Vartika Jain, Assistant Professor in Department of Botany, would like to discuss today about Coriandrum. It is part of Unit 5th of Botany Paper 2nd, B.C. 2nd year. So, as we know that spices and condiments are a special ingredient in Indian Kitchen and in your syllabus, there are 9 spices and condiments. तो आज इस वीडियो में हम Coriandrum Sativum के बारे में पढ़ेंगे. Coriandrum Sativum from the family APAC. और इस family की चर्चा हमने पहले भी की है कि इस family का पुराना नाम Ambelly Fairy था, जहां इसको इसके Ambell Pushpakram अर्थाच छत्रक Pushpakram के कारण इसे ये Ambelly Fairy नाम दिया गया था. परन्तु जब Rules of Nomenclature अपलाए हुए, तो हर फैमिली के अंत में CEAE होना चाहिए और इस वज़े से इस family का नाम बदल कर APAC रख दिया गया. तो APAC family का ये First Condiment हम पढ़ रहे हैं आज, Coriandrum Sativum. और जैसा कि इस पिक्चर में आप देखी रहे हैं, इससे आप वाकिव हैं, ये है जो हमारा पॉपरलली यूज में लिया जाने वाला पौदा है, धनिया. इसका common name इंग्लिश में इसे coriander कहा जाता है, हिंदी में इसे धनिया कहते हैं, इसके भीजों का और इसके पतियों का, दोनों का ही इस्तेमाल हम करते हैं. तो किसी भी spice in condiments की जब हम सरचा करेंगे, तो हम पहले उसका distribution देखेंगे, कि वो इंडिया में कहां distributed है, वोल्ल में कहां distributed है, देन उसके बाद उसकी botany देखेंगे, कि morphologically वे प्लांट कैसा है, उसके वेबन प्लांट पार्ट्स कैसे हैं, देन उसके बाद हम उसके chemical constituents और उ पौदे का distribution देखते हैं, तो यह पौदा, this is indigenous to Mediterranean region, वहाँ का native पौदा है, और अगर वर्ल में हम देखें, तो कौरियंडरम सटैवम की खेती इंडिया में होती है, मरक्को, रशिया, रुमाइनिया, पॉलेंड, मेक्सिको, तर्की, अर्जेंटिना, USA, हंगरी, इन सभी इस् पौदेश, महाराष्ट्र, उत्रप्रदेश, तमिल नाटू, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, आसाम, पंजाब, इन विबिन राजियों में धनिया की खेती की जाती है, यह पौदा एक छोटा सा हर्भ है, एन्वल हर्भ है, यानि वारशिक पौदा है, और स्मॉल अ फ्लावर्स, बहुत छोटे वाइट कलर के या पिंक कलर के पिंकिश फ्लावर्स जो होते हैं, वो अम्बल पुषपक्रम जो की कंपाउंट टर्मिनल अम्बल है, उसमें यह पूद लगे रहते हैं, और अगर हम उस अम्बल पुषपक्रम को देखें, तो हम देखेंगे कि इसमें जो परिफ्री अर्था परीधी की पुषप हैं, वो थोड़े साइस में बड़े होते हैं, वो जाइगोमरफिक होते हैं, अर्थाथ एकव्यास सम्मित होते हैं, और सेंटर के फूल होते हैं, वो थोड़े छोटे होते हैं, और एक्टिनोमरफिक होते हैं, अर्थाथ इसके अंदर पॉलिनेशन हो गया, फर्टलाइशन हो गया, उसके बाद फ्रूट डेवलप होता है, तो फ्रूट जैसा इस राइट साइड में आप पिक्चर में देखी रहे हैं, कि इसका जो फ्रूट है, जो से हम मसाले के रूप में यूज कर रहे हैं, वो एक वैसे इस पौदे के खीती के लिए, इट नीज फैरली माइड क्लैमिट, और स्पेशली कॉल्ड वैदर क्रॉप के रूप में रूप में रॉर्दन इंडिया के अंदर ग्रो किया जाता है, और इसके कई सारे कल्टिवर्स सेलेक्शन्स जो हैं डेवलप किये गए हैं, अच्छ कल्टिवर्स के नाम मैंने लिखे हैं, जैसे CIMPO, SIMPO, S20, and SIMPO, S15, जो कि इसके गुट फ्रूट्स के लिए बहुत ही फेमस है, SIMPO, S28, and SIMPO, S52, इसकी लीज गुट ग्रीन कल्टिवर्स के लिए हैं, और UD334, इस वेराइटी इस वेरी गुट फ्रूट्स के लिए ब इसमें मॉइस्टर 6.3% मिलता है, प्रोटीन 1.3%, फैट्स 19.6% है, कार्भो हाइड़िट्स नचुरली ज्यादा है, 24% है, कुरूट फाइबर रेशियो बहुत ज्यादा है, 31.5% है, और इसके लावा इसमें असेंशल ओयल मिलता है, कुछ मात्रा में, जो 0.1 to 1.7% होता है, इसके लावा धनिये में विटामिन A, C, B1, B2 और नियासिन भी मिलते हैं और इसके लावा इसमें कुछ मात्रा में वोलिटाल मिलता है, टैनिंस मिलते हैं, सैलूलोस मिलता है और पेंटोसांस चुГर्स मिलती हैं, पर यह जो इस धनिये की एक particular smell है, aroma है, खुश्बू है, बड़ी pleasant खुश्बू है, और इसका जो particular taste है, this is due to the essential oil which is found in the seeds, जो की इसकी quantity 0.12, 1.7% होती है, और यह जो oil है, it is colorless pale yellow liquid with a characteristic order and taste, इसमें कुछ मात्रा में hydrocarbons और oxygenated compounds होते हैं, और मुख्या इसमें compound है, जिसे नाम दिया 45-70% की मात्रा में मिलता है, और इसकी बहुत ही sweet, agreeable order, खुश्बू होती है, तो essential oil का content, अलग अलग वराइटीज के इसकी जो पेपने पहुते हैं, उनकी वराइटीज के अंदर डिफर कर सकता है, लग बह 0.1-1.7% मात्रा में मिलता है, and now we come to the uses of this coriandrum set item, तो इसकी पत्य के साथ, meat preparation, sausage, and even for making chutneys, flavoring curries and soups, उन सबके लिए इसकी पत्यां काम में आती है, seeds, they are a very important part of curry powder, and used for pickling spices, sausages, and even for seasoning, इसके लावा, seeds are also used for flavoring pastry, cookies, buns, cakes, even some tobago products, and liquors, gin, particularly gin को flavor करने के लिए, इस जनिये क्या है, प्रेयोग किया जाता है, and coriander oil, it is a main flavoring agent for liquors, perfumes, and even used in the chocolate industries, and even to mask offensive orders in the pharmaceutical preparations, क्योंकि कहीं बार कुछ मेडिसेंस होती है, जिनकी smell बहुत ही unfavorable होती है, जो हमें बहुत offensive लगती है, और उनको दूर करने के लिए भी coriander oil का प्रेयोग किया जाता है, and besides these, uses as a condiment or spices, इसके जो बीज हैं, इसके जो seeds हैं, इसका प्रेयोग मेडिसिनली भी हम करते हैं, और मेडिसिनली इसके seeds जो हैं, अगर छोटी इलाइची के साथ में उसको दिया जाए, तो they are used to treat flatulence, पेट में आफरा गैस की problem है, indigestion हो रहा है, vomiting या उल्टी आ रही है, या intestinal कोई disorders हैं, उन सभी को दूर करने में भी, इसके seeds का प्रेयोग किया जाता है, seeds are basically carminative in the nature, पाचक हैं, diuretic हैं, tonic हैं, stomach के पेट दर्थ को दूर करने वाले थे, aphrodusic property रखते हैं, और इसके seeds की pultis बना करके भी, यूज में ली जाती है, it's applied to chronic ulcers, and even in the carbuncles, और इसके seeds से, कुछ मात्रा में oleoresin भी extract किया जाता है, और वो oleoresin भी, beverages को flavor करने के लिए और इसके flavoring में, कई मिठाईयों की, और अधर delicacy, इसके flavoring में, वालियोरेजिन भी, यूज के लिए दिया जाता है, तो this is all about coriander, sativum, dhania, from the family apiacee, इसके fruits, यानि इसके seeds, और इसके leaves को हम यूज में लेते हैं, और इसके leaves को हम यूज में लेते हैं, और इसकी वबन, cultivars का प्रयोग करते हैं, और ये विबन मसाले हमारी Indian Kitchen का एक important part है, जो कि हमारी health को बहुती sustain करने में मदद करते हैं, thank you very much.